अस्सलाम वालेकुम। ये मेरे गाँव का एक और एक मैंने वीडियो बना के तैयार करी हूँ। मुझे गाँव से आके तो काफ़ी टाइम हो चुका है, लेकिन मैंने फिर भी आप लोगों के लिए एक वीडियो और बनाई हूँ, जिसमें हमने घर में चूल्हे पे ही biryani बनाए थे। तो अभी ये सुबह का टाइम है, मॉर्निंग का है, तो अब मैं biryani बनाना स्टार्ट करती हूँ। मैंने ये पतीले को इसको धो के ले ली थी और फिर से वही चूल्हे को जलाने का काम स्टार्ट किया गया। काफ़ी मेहनत के बाद, बहुत इंतज़ार के बाद वो चूल्हा तैयार हुआ जल के। अब ये मैं पतीले के आजू-बाजू तेल लगा रही हूँ। इससे क्या होता है ना, जो हम चूल्हा जलाते हैं तो उसका जो कालापन छोड़ता है वो निकल जाता है धोते समय आसानी से, नहीं तो फिर उसको वॉश करने में बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो या तो आप जो ये मिट्टी होती है उसे गीली करके लगा लीजिए, या तो इस तरीके से तेल लगा लीजिए। अब मैंने ये चूल्हा जला के इसको अभी ये पतीला रख दिए थे और इस पे अब biryani बनाने का काम स्टार्ट करते हैं, जिसमें मैंने पतीला ली हूँ, उसमें मैं ऑयल डालूँगी अच्छी काफ़ी मिकदार में। पहले हम बिरिस्ता बना के तैयार करेंगे। तो फिर से वही चूल्हे में लकड़ी डाली जा रही है। काफ़ी मेहनत का काम होता है और बहुत ध्यान दे के करना पड़ता है। हम कितना आसानी होता है ना, गैस को स्लो कर दो, फास्ट कर दो, लेकिन इसमें काफ़ी मेहनत लगती है, लेकिन बहुत टेस्टी सा खाना बन के तैयार होता है। तो अब ये चूल्हा जलाया जा रहा है, तेल गरम हो रहा है, तेल अच्छे से गरम हो चुका है। तो अब ये मैंने प्याज जो कट करके रखी थी इसे डाल दूँगी और बीच-बीच में चेक करती रहूँगी। अब ये मैंने टमाटर ले ली हूँ। अब ये टमाटर को भी मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी और इसे धो के इसे कट करके रख लूँगी। ये सब कितना अच्छा लगता है नल के नीचे इसे फ्रेश फ्रेश पानी से इसे धोना और इस्तेमाल करना। अब ये बिरिस्ता बन रहा है, बीच-बीच में इसे चलाया जा रहा है और चूल्हे में लकड़ियाँ लगाई जा रही है। अब ये काफ़ी टाइम के बाद बिरिस्ता बन के तैयार हो चुका है। तो अब ये मैं इसे निकाल लूँगी सारा बिरिस्ता। अब ये बिरिस्ता निकालने के बाद मैंने इसमें राई का तेल डाली थी, जो कि राई का तेल डालने के बाद में उसे काफ़ी अच्छे से गर्म करना पड़ता है जब उसकी स्मेल कम होती है। तो ये मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट और ये कुछ मसाले डाली हूँ और अब इन मसालों को मैं अच्छे से भून लूँगी। उसके बाद में जो टमाटर कट करके डाली थी इसे भी भून लूँगी। और ये देखिए ये लेमन है जो कि मैंने पहले वीडियो में दिखा चुकी हूँ, कितना बड़ा है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे संतरा है।
और अब ये है दूध, लेकिन मैंने इसका दही जमाने रखी थी, जो कि बिल्कुल भी दही जम के तैयार नहीं हुई थी, क्योंकि गाँव में जल्दी दही नहीं मिलती है। जो दही बनाने के लिए रखे थे तो नींबू डाल के हमने रखे थे, लेकिन बिल्कुल भी दूध फटा ही नहीं था। तो बस जो भी दूध था वही उसको ऐड कर दिए और लेमन डाल दी मैंने इसमें। और अब ये मैंने चावल भिगो के रख दी थी और इसे वॉश करके मैंने अच्छे से रख दी थी। बासमती राइस है। और मैंने चावल का पानी भी तैयार करके रख दी हूँ। और ये देखिए, ये चिकन का मसाला ये भी रेडी हो रहा है। मैं लास्ट में ये ब्रिस्ता, कोतमीर और कुछ पुदीने के पत्ते, पुदीना भी गांव में जल्दी नहीं मिल पाता है तो ये हमारे आंगन में ही थोड़ा सा पुदीना उगा था तो हमने वही निकाल लिए। और ये biryani मसाला ये भी बम्बई से ही लेके गए थे, तो ये सब मिक्स करके इसे बना लिए। और ये चावल को अच्छे से निहार ली मैंने। और ये जो चिकन जो मसाला बना के रखी थी मैंने, अब ये इसे डाल के इसका स्टीम दे देंगे और इससे अच्छे से भाप आने देंगे। माशाल्लाह बहुत मज़ेदार biryani बनी थी। और ये खाना खाने के बाद हम थोड़ा बाग में बाहर की तरफ निकल गए थे। तो ये इस तरीके से था। इनके पपैये के झाड़ में माशाल्लाह बहुत ज़्यादा पपैये लगे हुए थे। अभी ये कच्चे थे, कुछ वक्त के बाद ये अच्छे से पक जाएंगे। तो ये देखिए हर तरफ हरियाली ही हरियाली होती है, खुली हवा, खुला खुला आसमां देखने मिलता है। और ये तालाब है, हम लोग आगे की तरफ बाग में तालाब की तरफ चले गए थे, जहाँ पे देखिए ये डक यहाँ पे तैर रही है। ये बहुत अच्छा लग रहा था देखने में। तो ये कुछ क्लिप मैंने तालाब की भी ले ली थी। देखिए कितनी सारी डक है, कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो अब ये डक यहाँ पे तैर रही है। यहाँ पे भी बच्चों ने काफ़ी इंजॉय करे और काफ़ी मस्ती करे। और फिर शाम का वक्त होने लगा तो फिर हम लोग घर की तरफ निकल गए। ये बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत खूबसूरत मंज़र था ये सब। ये सब एक यादगार रह जाती है जो हमेशा हम सबको याद रह जाएगी। तो हम सब यहाँ से अब निकलने लगे, शाम का वक्त हो रहा था। यहाँ पे मगरिब बहुत जल्दी हो जाती है, साढ़े पाँच बजे एकदम अंधेरा होने लग जाता है। ये हम लोगों के घर के आगे से बाग का है, ये इसे या इस जगह को बाग कहा जाता है। तो ये यहाँ से अब सब निकल रहे हैं। यहाँ एकदम खुला खुला हरियाली, ताजगी, कितना खूबसूरत लग रहा है सब देख के। ऐसा दिल कर रहा है एक बार फिर से गांव चला जाए और ये सब फिर से एंजॉय किया जाए। और कुछ दिनों के बाद हम मुंबई के लिए निकल गए। ये लास्ट वीडियो था, तो ये मैंने छोटा सा क्लिप ले।